नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को सोलहवें सिविल सर्विस डे पर दिल्ली के विज्ञान भवन पहुंचे, जहां उन्होंने आईएएस अधिकारियों को संबोधित किया। प्रधानमंत्री ने करीब 33 मिनट तक स्पीच दी। इस दौरान उन्होंने कहा, देश ने आप पर बहुत भरोसा किया है, आपको मौका दिया है, उस भरोसे को कायम रखते हुए काम करिए। आपकी सर्विस में आपके निर्णयों का आधार सिर्फ और सिर्फ देश हित होना चाहिए। पीएम ने कहा, जो राजनीतिक दल सत्ता में आया है उस पर ध्यान रखें, वो टैक्स पेयर्स के पैसे का इस्तेमाल अपने दल के लिए कर रहा है या देश हित के लिए, ये आपको देखना होगा। सरदार पटेल जिस ब्यूरोक्रेसी को स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया कहते थे, उसे पूरा करना है। ब्यूरोक्रेसी से चूक हुई तो देश का धन लुट जाएगा। पीएम मोदी ने आगे कहा कि पहले ये सोच थी कि सरकार सब कुछ करेगी, लेकिन अब सोच यह है कि सरकार सबके लिए करेगी। अब सरकार समय और संसाधन का कुशल उपयोग कर रही है। आज की सरकार का ध्येय है देश और नागरिक पहले और प्राथमिकता है वंचितों को वरीयता। आगे उन्होंने कहा कि ये पिछले सिस्टम की ही then थी कि चार करोड़ से ज़्यादा नकली गैस कनेक्शन, नकली राशन कार्ड बने थे। अल्पसंख्यक मंत्रालय तीस लाख फर्जी युवाओं को स्कॉलरशिप का लाभ दे रहा था। आज हम सभी के प्रयासों से सिस्टम बदला है और देश के करीब तीन लाख करोड़ रुपए गलत हाथों में जाने से बचे हैं। आज ये पैसे गरीबों के काम आ रहे हैं, उनके जीवन को आसान बना रहे हैं। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।